Techno Silentstudy channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, कंप्यूटर साइंस के प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड वीडियो अक्सर हम आपके समक्ष लाते रहते हैं। तो आज भी हम बात करेंगे online employee leave management system projects के बारे में, क्योंकि दोस्तों अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट में है एंड आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपको एक जो प्रोजेक्ट सबमिशन होता है, तो प्रोजेक्ट में प्रोजेक्ट्स को कैसे स्टार्ट करना है एंड प्रोजेक्ट्स को कम्प्लीटली कैसे क्रिएट कर सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। आज हमने टॉपिक सिलेक्ट किया है online employee leave appointment system project का। इसको दोस्तों आप ऑनलाइन एम्प्लॉय मैनेजमेंट सिस्टम भी प्रोजेक्ट्स कह सकते हैं। उनमें दोस्तों प्रोजेक्ट स्पेसिफिकेशन के बारे में देखें तो कोई भी प्रोजेक्ट्स अगर हम स्टार्ट करते हैं तो उनमें ये जो पॉइंट है वो आवश्यक है, क्योंकि सबसे पहले उसमें प्रोजेक्ट्स की जो डेफिनेशन है, उसके बाद technologies, languages, IDE tools, database tools and browser and जो सर्वर जो हम यूज़ करने वाले हैं, तो इतने फील्ड्स को आपको जो है पॉइंट को नोट कर लेने। उनमें यहाँ पे डेफिनेशन हमारी क्या रहेगी, online employee leave appointment system, यानी कि जो हम यहाँ पे एक प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं वो है online employee leave appointment system का प्रोजेक्ट रहेगा। एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करें तो टेक्नोलॉजीज हम यूज़ करने वाले हैं ASP.Net technologies. यहाँ पे देखिए जो टेक्नोलॉजीज रहेगी हमारी वो रहेगी ASP.NET। उसके बाद प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में बात करें तो हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रहेगी सी शार्प डॉट नेट, जिसमें हम दोस्तों जो C sharp dot net programming language है उनका यूज़ प्रोजेक्ट्स में करने वाले हैं। उसके बाद आईडी यानी कि जो डेवलपमेंट जो इंटीग्रेशन है, यानी कि जिस सॉफ्टवेयर में हम अपना पूरा प्रोजेक्ट्स वर्क करने वाले वो रहेगा हमारा जो विजुअल स्टूडियो 2022 का लेटेस्ट वर्जन। उसके बाद डेटाबेस टूल्स के बारे में बात करें तो हमारा जो एसक्यूएल सर्वर डेटाबेस रहेगा, जिसमें हम लोकल डीबी जो डेटाबेस है उनका यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि हमें जो बाय डिफ़ॉल्ट विजुअल स्टूडियो में मिलेगा जो माइक्रोसॉफ्ट जो एसक्यूएल सर्वर का जो स्टूडियो है वही। उसके बाद ब्राउज़र के बारे में बात करें तो हमारा प्रोजेक्ट है वो क्रोम ब्राउज़र में प्रॉपरली वर्क करेगा, यानी उनमें हम क्रोम ब्राउज़र का यूज़ करने वाले। अदरवाइज कोई भी जो ब्राउज़र होगा तो उनमें भी ये प्रोजेक्ट्स वर्क कर सकता है। उसके बाद सर्वर के बारे में बात करें तो वो रहेगा हमारा जो आईआईएस सर्वर। तो दोस्तों ये थी प्रोजेक्ट्स की स्पेसिफिकेशन, क्योंकि दोस्तों कोई भी प्रोजेक्ट्स अगर हम बनाना स्टार्ट करते हैं, क्रिएट करना, तो ये सारे जो पॉइंट्स है वो आवश्यक होते हैं। उसके बाद ही हम प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो प्रोजेक्ट्स का टाइप है एक जो वेब ऐप टाइप प्रोजेक्ट्स है, यानी कि एक वेबसाइट भी है प्रोजेक्ट्स की। उसके बाद ऑब्जेक्टिव है वो एम रहता है, क्योंकि अब जब भी कोई प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तो उसका एक जो ऑब्जेक्टिव एंड जो एक गोल है वो फिक्स होना चाहिए। यहाँ पे हमारा जो एम्प्लॉय लीव मैनेजमेंट सिस्टम का जो प्रोजेक्ट्स है तो यहाँ पे क्या रहेगा कि जो ऑटोमेशन रहेगा, जिसमें जो एम्प्लॉय की लीव है वो ऑटोमेटिकली जो प्रोसेस रहेगी एंड जो नोटिफिकेशन है वो रहेगी। उसके बाद जो लीव की जो बैलेंस है, उसके बाद जो रिक्वेस्ट है वो सारी देख पाएगी एम्प्लॉय। तो पूरा जो लीव मैनेजमेंट का सिस्टम रहेगा ये वाले प्रोजेक्ट में।
उसके बाद हम एस डी एल सी मॉड्यूल के बारे में बात करें, क्योंकि दोस्तों कोई भी प्रोजेक्ट्स अगर हम स्टार्ट करते हैं क्रिएट करना, तो जिसमें हम कोई एक जो software डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का एक जो मॉड्यूल है उनका यूज़ करना होता है। तो यहाँ पे हमने ये वाला प्रोजेक्ट्स में जो स्पायरल मॉड्यूल का यूज़ किया है, क्योंकि दोस्तों कोडिंग करना जैसे हम स्टार्ट करें उससे पहले हमें प्रोजेक्ट का जो रो स्ट्रक्चर है वो जान लेना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि आप रो डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद आपको प्रोजेक्ट्स बनाने में आसानी रहेगी एंड आप आसानी से अपना जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट कर पाएंगे। तो उनमें दोस्तों फर्स्ट पॉइंट हमारा रहता है जो रिक्वायरमेंट एंड गैदरिंग, यानी कि मान लो यहाँ पे जो Employee Leave Management का प्रोजेक्ट है, तो अगर हम एम्प्लॉय मैनेजमेंट सिस्टम या कोई एनी वन प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल जो रिक्वायरमेंट है वो कलेक्ट करनी है, जिसमें सपोज मान लो कि क्या डेटा होना चाहिए, तो कभी एम्प्लॉय का डेटा है वो हमारे प्रोजेक्ट्स में होना चाहिए, तो एम्प्लॉय रजिस्टर हमें करना चाहिए। उसके बाद यानी कोई जो लीव मैनेजमेंट रजिस्टर है, उसके बाद जो लॉगिन का है, एम्प्लॉय का इन्फो है, तो हम जो भी डेटा ऐड करने वाले हैं तो उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो हमें कलेक्ट कर लेनी। दोस्तों आप रिक्वायरमेंट गैदरिंग कर लेंगे तो आपका जो ट्वेंटी परसेंट जो प्रोजेक्ट का वर्क है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट रहता है एनालिसिस एंड प्लानिंग, यानी कि जैसे आपने जो रिक्वायरमेंट कलेक्ट कर ली उसके बाद आपको उस पर एनालिसिस करना है एंड उस पर आपको प्लानिंग करना है, क्योंकि आपको कैसे प्रोजेक्ट्स का वर्क करना है, उसके बाद जो स्टार्ट में डिजाइनिंग कंप्लीट करनी है, कोडिंग कंप्लीट करनी है, या तो डेटाबेस का जो रो डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए आपको पूरी कंप्लीटली एक प्लानिंग बना लेनी है, एक शेड्यूल वाइज आपको वर्क करना है। दोस्तों आप एनालिसिस एंड प्लानिंग करना स्टार्ट कर देंगे तो आपका जो थर्टी परसेंट प्रोजेक्ट मान लो कंप्लीट हो ही गया। उसके बाद रहता है डिजाइनिंग, यानी कि प्रोजेक्ट की डिजाइनिंग, जिसमें दोस्तों सपोज मान लो कोई भी जो प्रोजेक्ट हो, यानी जो एम्प्लॉय मैनेजमेंट का, मान लो कि यहाँ पे जो Employee Leave Management का प्रोजेक्ट हम बना रहे हैं, तो उनमें क्या होता है कि एक रहता है हमारा जो यूज़र का मॉड्यूल रहता है, उसके बाद जो एक रहेगा वो एम्प्लॉय का मॉड्यूल रहेगा, उसके अलावा जो एक एक मॉड्यूल रहेगा वो एडमिन का रहेगा, जो एडमिनिस्ट्रेटर का रहेगा। तो ये सारी जो डिज़ाइनिंग फॉर्म है उसकी जो डिज़ाइनिंग है, मास्टर पेज की जो डिज़ाइनिंग है, तो वो हमें कंप्लीट कर लेनी है। तो आप जैसे डिज़ाइनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका जो फिफ्टी परसेंट यानी कि जो आधा प्रोजेक्ट मान लो कंप्लीट हो ही गया, जब भी आपकी डिज़ाइनिंग कंप्लीट हो। उसके बाद रहता है कोडिंग का, यानी कि जितने भी यहाँ पे जो फॉर्म रहेंगे, कंटेंट पेज रहेंगे या तो मास्टर पेज रहेंगे, जो जितने भी जो पैनल है उनके जो जितने भी डिज़ाइनिंग फॉर्म रहेंगे, तो उसका बैकएंड में एक जो लॉजिकली कोडिंग आपको कंप्लीट करने को रहता है। तो उनमें दोस्तों आपको कोडिंग कंप्लीट कर लेनी है, जिसमें आपको जो इंसर्ट की क्वेरी जहाँ पे डेटा इंसर्टिंग होता है, उसके बाद सपोज मान लो कहीं पे भी ग्रिड व्यू आ रहा है तो ग्रिड व्यू की जो डेटा की डेटा व्यू की जो कोडिंग रहती है वही। उसके अलावा यहाँ पे सपोज मान लो कोई भी अदर कोई एक रिपीटर का यूज़ हो रहा है या तो आप अपडेट डेटा हो रहा है, तो जितनी भी जो लॉजिकली कोडिंग हो रही है, सर्चिंग हो रही है या तो फिल्टरिंग हो रही है, तो सिलेक्ट जहाँ पे के डेटा सिलेक्ट हो रहा है, तो ये सारी जो लॉजिकली रहती है उसको हमें कोडिंग करके कंप्लीट करने को रहती है। तो जैसे दोस्तों आपको जो कोडिंग कंप्लीट होती है तो आपका जो नाइन्टी परसेंट प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपको रहती है उसकी जो टेस्टिंग करने को रहती है एंड आप उस पर इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपका जो नाइन्टी फाइव परसेंट अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट हो ही गया मान लो, तो ये जो पूरा जो स्ट्रक्चर था उस पर हमें वर्क करते हैं कंप्लीटली करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें रिक्वायरमेंट गैदरिंग वो हमारा जो फर्स्ट टास्क रहेगा, उसके बाद जो हमारा सेकंड टास्क रहेगा वो रहेगा एनालिसिस एंड प्लानिंग का, उसके बाद जो थर्ड नंबर पे जो पॉइंट रहता है वो रहेगा जो डिजाइनिंग का, उसके बाद जो फोर्थ नंबर पे रहेगा वो रहेगा जो कोडिंग का। उसके अलावा आपको जो इम्प्लीमेंटेशन एंड टेस्टिंग करना है वो हमारा जो फिफ्थ नंबर का पॉइंट रहेगा। तो दोस्तों ये जो पूरा जो स्ट्रक्चर है उसी स्ट्रक्चर को हम फॉलो करके अपना प्रोजेक्ट से वो बनाने वाले हैं एंड उसी पे वर्क करना करेंगे। तो हम विजुअल स्टूडियो में जाके कम्प्लीटली दोस्तों वर्क करना है हमें एंड स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक प्रोजेक्ट्स को हमें कंप्लीटली मैं बना वीडियो को तो लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों पार्ट टू में हम डायरेक्टली प्रैक्टिकली देखेंगे कि कैसे प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना है एंड कैसे प्रोजेक्ट्स में टेम्पलेट का यूज़ करके आप आराम से अपनी जो डिजाइनिंग है वो कंप्लीट कर पाएंगे।